जहां भी भगवान श्री राम का कथा या भजन होता है वहां किसी न किसी रूप में हनुमान जी अवश्य आते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि हनुमान जी भगवान श्री राम के परंप्रिया और महान भक्त हैं लेकिन प्रश्ण ये है के हनुमान जी इस कल्यूग में अपने दिव्य शक्तियों का प्रयोग क्यों नहीं करते और क्या इस कल्यूग के अंत से पहले भगवान कल्की से हनुमान जी का मिलन हो पाएगा तो हनुआन जी के इस स्वरूप को जानने के लिए इस वीडियो के अंध तक हमारे साथ जुडे रहें इन प्रशनों के जवाब से पहले हमें हनुआन जी के उन शक्तियों के बारे में जानना जरूरी है जिसके वे स्वामी है तो सर्वप्रतम शक्ति है गरीमा इस सिद्धी से हनुमान जी अपने शरीर के वजन को इतना बढ़ा लेते हैं कि उनके उपर किसी भी शक्ती का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता और उन्हें उठाना तो दूर की बाद उनके पूँच को हजारों हाथी मिलकर भी उठा नहीं सकते आप सब को याद होगा महाभारत में भीम जिसके पास हजारों हाथीयों का बल था वो हनुमान जी की पूँच तक नहीं हिला पाया था तो दूसरा शक्ती है लगीमा इस सिद्धी से हनुमान जी अपने वजन को शून्य कर लेते हैं इसका मतलब उनके शरीर में हलका सा भी वजन नहीं होता इस सिद्धी से कोई भी बाहरी शक्ती उन्हें काबू नहीं कर सकती और नहीं उन पर कोई ग्रैविटी का असर था और यही वो शक्ती है जिसकी वज़ा से हनुमान जी लाइट की स्पीड से जादा तेज उड़ सकते थे क्योंकि अगर हम साइंस की दृष्टी से देखें तो लाइट की स्पीड तक जाने के लिए आपके शरीर का वेट जीरो होना होगा जो कि हनुमान जी ही ऐसा कर सकते थे तीसरा शक्ती है अनिमा इस सिद्धी से हनुमान जी खुद को इतना छोटा कर लेते हैं कि दुनिया का सबसे छोटा पार्टिकल भी उनके सामने पहाड जितना बड़ा दिखता है आप सबको याद होगा रामान में जब हनुमान जी माता सीता से मिलने अशोक वाटिका पहुँचे थे तब उन्होंने खुद को एक चीटी जितना छोटा कर लिया था चौथा शक्ती है महिमा इस सिध्धी के प्रयोक से हनुमान जी अपने शरीर को मन चाहे जितना विशाल बना सकते थे फिर इनके सामने पूरा ब्रह्मान ही छोटा पड़ जाता आपको याद होगा संजीवनी बूटी लाते वक हनुमान जी ने खुद को पहाड जितना बड़ा कर लिया था और फिर उस पहाड को अपने हातों में उठा लिया था पाँचवी शक्ती है प्राप्ती अगर ये सिध्धी किसी के पास हो तो वो मन चाहे चीज को पा सकता है और कोई भी उसे रोक नहीं सकता हनुमान जी के पास भी ये सिध्धी थी और उन्हें मन चाहे चीज को पाने से कोई नहीं रोक सकता था जैसे कि बचपन में उन्होंने सूरज को फल समझ कर निगल लिया था लेकिन समय रहते इंद्र देव के वज्र प्रहार से सूर्य देव को सृष्टी के कल्यान के लिए छोड़ दिया चठा शक्ती है वशिष्टवा इस सिध्धी से हनुमान जी किसी को भी अपने वश में कर सकते थे ऐसा कहा जाता है कि ये सिध्धी रावन के पास भी थी और इसी सिध्धी से नव ग्रहों को छल से अपने वश में कर लिया था और हनुमान जी ने रावण की इसी शक्ति का प्रभाव खतम करके सभी नवग्रहों को उसकी शक्ति से मुक्त कर दिया था सात्वा शक्ति है इशित्वा इशित्वा शिद्धी को इस्ट सिध्धी और एश्वर्य सिध्धी भी कहा जाता है ये सिध्धी जिन देवताओं के पास होती है उन्हें इश्वर समान स्वरूप प्राप्त होता है और इसलिए हनुमान जी अपने किसी भी भक्त के कष्ट को हर लेते हैं लेकिन हनुमान जी क्यों इन शक्तियों को इस कल्यूग में प्रयोग नहीं करते ऐसा इसलिए क्यूंकि कल्यूग के आरंभ में ही हनमान जी मनुष्ज के इन दुषकर्मों से विचलित हो गये थे और तब भगवान शीव पुना अनमान जी को उनके लक्ष से अबगत कराया जिसके बाद हनुमान जी भगवान श्री राम द्वारा दिये उन कर्तवियों का पालन करते हैं हनुमान जी को भगवान श्री राम ने इस कल्यूक के अंत तक धर्म एवं राम कथा का प्रचार करने का आग्या दिया था तो फिर इस कल्यूक के अंत से पहले भगवान कलकी से हनुमान जी का मिलन कैसे होगा समय से पूरू किसी भी कार्यू को किया जाए तो उसके परिणाम या तो असफल होते हैं या फिर विनाशकारी होते हैं इस कल्युक के अंत में भगवान कलकी जब इस प्रित्वी लोग पर अवतरित होंगे तब एक समय ऐसा आएगा जब हनुमान जी को पुना भगवान कलकी के रूप में श्री राम जी के दर्शन होंगे और तब श्री राम जी के दिये हुए उन वचनों का कारिकाल भी समापत हो जाएगा और हनुमान जी जो भगवान शिव के अवतार हैं वे पुना शिव में समा जाएंगे तो दोस्तों ये थे हनुमान जी के शक्तियों से जुड़े रोचक तथ्या हनुमान जी के प्रती प्रेम को दिखाने के लिए इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जै श्री राम लिखना ना भूलें ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो फिर मिलता हूँ किसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ दिस इस रामानन साइनिंग आफ बाई